नमस्ते आप सभी को, स्वागत है हमारे चैनल jit ki pathshala पर। आज हम पढ़ेंगे 4.11 civil disobedience movement and Assam 1930-34। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। Gandhi, who had re-entered active politics in 1928, gave the call for a civil disobedience movement in 1930. Mahatma Gandhi ji जिन्होंने 1928 में एक बार फिर से राजनीति में एंट्री ली, आते ही उन्होंने 1930 में Civil Disobedience Movement को स्टार्ट किया। Its aim was to paralyse the administration by performance of specific illegal acts. और Civil Disobedience Movement का मेन उद्देश्य था कि ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को किसी भी हाल में ठप कर देना, यानी कि बंद कर देना। On March 12, 1930, Gandhi along with 78 companions, which also included Sarojini Naidu, started from Sabarmati Ashram to the sea coast at Dandi, a distance of 240 miles. तो ब्रिटिश गवर्नमेंट को नाकारा साबित करने के लिए या फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था उसको असफलता दिखाने के लिए मार्च 12, 1930 को महात्मा गांधी जी और उनके साथ 78 और लोग थे जिन्होंने महात्मा गांधी जी का साथ दिया, और उन 78 में सरोजिनी नायडू जी भी शामिल थी। उन लोगों ने साबरमती आश्रम जो कि गुजरात में स्थित है, वहाँ से उन लोगों ने डांडी जाने के लिए एक यात्रा स्टार्ट किया। और जो डांडी और साबरमती आश्रम का जो डिस्टेंस था वो लगभग 240 माइल्स था। At Dandi, he and his followers broke the salt law by preparing salt illegally. तो उस समय सॉल्ट प्रिपेयर करना यानी कि नमक बनाने का जो परमिशन था, मोनोपोली राइट जो था, सिर्फ ब्रिटिश के पास ही था। लेकिन किसी भी हाल में अब Civil Disobedience Movement तो स्टार्ट हो चुका था, उसे साबित करना था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो एडमिनिस्ट्रेशन करने का तरीका है वो गलत था। इसलिए महात्मा गांधी जी और उनके सहयोगी ने क्या किया, डांडी पहुंचकर इलीगल तरीका से नमक बनाना स्टार्ट कर दिया। और उस समय ब्रिटिश के अलावा किसी और को नमक बनाने का परमिशन नहीं था। The movement spread rapidly. और उस समय महात्मा गांधी जी ने और उनके सहयोगी ने जब नमक बनाया डांडी में, तो उनका जो आंदोलन था वो तेजी से बढ़ने लगा। In Assam, leaders like Hemchandra Barua, M Taibulla, Bishnuram Medhi and Ambikagiri Roy Chowdhury assembled At Judges Field at Guwahati and expressed their solidarity with Gandhiji's salt satyagraha. जैसे ही महात्मा गांधी जी और उनके जो साथी लोग थे जिन्होंने वहाँ पे नमक बनाया, वो खबर आसाम में पहुँचा तो आसाम के लोगों ने भी क्या किया, महात्मा गांधी जी को अपना सपोर्ट दिखाने के लिए आसाम का जो गुवाहाटी में स्थित जजेस फील्ड था वहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठा हुए, जिनमें से थे हेमचंद्र बोरुआ, एम तैबुल्ला, विष्णुराम मेधी और Ambikagiri Roy Chowdhury. Liladhar Barua then studying at City College Calcutta join the Dandi March. और लीलाधर बरुआ जी ने असम के तरफ से डांडी यात्रा को ज्वाइन किया। However at this juncture the Congress leaders like Tarun Ram Phukan, R K Chaudhary and Rabin Chandra Bordoloi were not enthusiastic enough to the civil disobedience movement. पूरा देश जब महात्मा गांधी जी का डांडी यात्रा को समर्थन दे रहा था, तब आसाम के कुछ नेता जिनमें से तरुण राम फुकन, आर के चौधरी और नवीन चंद्र बोरदोलोई में कोई भी उत्साह देखने को नहीं मिला Civil Disobedience Movement को लेके। On the other hand committed workers like Bishnuram Medhi, Hemchandra Barua, Mohammad Taibullah and Ambikagiri Roy Chaudhary were actively engaged in organizational work under severe financial constraints. और दूसरी ओर वहीं पे हेमचंद्रा बोरुआ, विष्णुराम मेधी और अंबिकागिरी राय चौधरी ने पूरा Civil Disobedience Movement को समर्थन दिया। Under such circumstances the Congress in Assam needed to be rejuvenated. और उसी समय बहुत सारे लोगों को ऐसा लगा कि कांग्रेस को अब एक बार फिर पुनर्गठन करना जरूरी है। The task was accomplished under the new leadership of Bishnuram Medhi, Mohammad Taibullah and Ambikagiri Roy Chowdhury. और वह काम दिया गया विष्णुराम मेधी, मोहम्मद तैबुल्ला एंड अंबिकागिरी राय चौधरी को। और वो काम क्या था, कांग्रेस को पुनर्गठन करना। New committees and sub committees were constituted to look into the various matters of the movement. और बहुत सारे कमिटीज और कमिटीज के अंडर में फिर से छोटे छोटे कमिटीज, सब कमिटीज को बनाए गए ताकि उस Civil Disobedience Movement के दौरान कोई भी अगर प्रॉब्लम हो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत सारे बड़े और छोटे कमिटीज बनाए गए। The objective of the newly formed committees were to raise fund, defence of repressive laws and ordinances, boycott of British goods and anti opium and liquor campaign. और जो कमेटीज और सब कमेटीज बनाए गए उनके मूल उद्देश्य थे कि किस तरह से हो Civil Disobedience Movement के लिए फंड इकट्ठा करना, अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट कोई भी नया प्रकार का कानून पास करता है तो उसका अगेंस्ट करना, ब्रिटिश गुड्स को बॉयकॉट करना और साथ ही anti opium and liquor campaign करना, यानी कि ओपियम का विरोध करना, साथ ही लिक्विड जितने भी वाइन वगैरह थे प्रोडक्ट उनका विरोध करना ही जो नया कमेटी बना उसका मूल उद्देश्य था। Young leaders like Amiya Kumar Das appealed to the students to join the movement, but response from the students was lukewarm. Amiya Kumar Das ji ने स्टूडेंट्स को हेल्प करने के लिए आह्वान किया, लेकिन स्टूडेंट का तरफ से जो रेस्पॉन्स था वो बहुत कम देखने को मिला। However, to protest against the arrest of Nehru on 14th April and Gandhi in 5th May 1930, students participated in hartal in a large number.
तो महात्मा गांधी जी और नेहरू जी का जो अरेस्ट था उसका प्रोटेस्ट करने के लिए बहुत सारे स्टूडेंट ने हड़ताल किया। On six and fourteen May 1930 students in Brahmaputra valley resorted to the boycott of their institution to demonstrate their protest. Mahatma Gandhi ji और नेहरू जी का अरेस्ट को प्रोटेस्ट करते हुए सिक्स और फोर्टीन मई 1930 को ब्रह्मपुत्र वैली के जितने भी स्टूडेंट्स वगैरह थे उन लोगों ने अपने इंस्टीट्यूट को बॉयकॉट किया। Meanwhile the situation became more sensitive when R J Cunningham, Director of Public Instruction, issued a circular on May 1930, popularly known as Cunningham Circular, asking students and their parents to provide written undertaking guaranteeing that the students would not participate in any kind of political activity. Assam के लोग महात्मा गांधी जी और नेहरू जी का अरेस्ट को लेकर बहुत ही नाखुश थे, बहुत ही गुस्से में थे। तभी फिर क्या हुआ, आर जे कनिंघम जो कि उस समय डायरेक्टर थे पब्लिक इंस्ट्रक्शन के, उन्होंने एक नोटिस जारी किया और उस नोटिस के अनुसार जितने भी स्टूडेंट्स आसाम के कॉलेज या फिर स्कूलों में पढ़ रहे थे उनको और उनके साथ ही उनको और उनके साथ उनके माता पिता को एक पेपर पे लिख के देना था, अंडरटेकिंग देना था कि आज के बाद मेरे बच्चे कभी भी किसी भी पब्लिक प्रोटेस्ट करने के लिए या कि ब्रिटिश के अगेंस्ट में किसी भी रैली में शामिल नहीं होंगे, ऐसे लिख के एक गारंटी अंडरटेकिंग ब्रिटिश को देना था, जिसके चलते आसाम के लोग और भी ज़्यादा गुस्से में आ गए। Those found guilty would be punished by imposing fines and depriving of scholarship and also expulsion in case of severe crimes. साथ ही उसमें यह भी लिखा गया था कि अगर कोई भी स्टूडेंट्स किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी में शामिल होता है तो अगर वो प्रूफ हो जाता है तो उसको पनिश किया जाएगा और पनिशमेंट क्या होगा, इम्पोजिंग फाइन्स यानी कि फाइन लगाया जाएगा। जितने भी स्कॉलरशिप वगैरह मिल रहा था उस बच्चे को वो नहीं मिलेगा और अगर केस बड़ा निकला तो उसको सारा स्कूल कॉलेज से उसको एक्सपेल हमेशा के लिए कर दिया जाएगा। The student sharply reacted to such humiliating dictate and it further sparked of the civil disobedience movement in the region. जैसे ही स्टूडेंट्स ने ये नोटिस सुना तो सारे स्टूडेंट्स जो कि आसाम के थे वो बहुत नाखुश हुए और उसका विरोध करने के लिए, उस ऑर्डर का विरोध करने के लिए, उस नोटिस का विरोध करने के लिए स्टूडेंट्स जितने भी थे उन्होंने Civil Disobedience Movement में हिस्सा लिया। The Assam Chhatra Sanmilan organised a special session in Guwahati to discuss its plan of action. तो आसाम छात्रा सम्मेलन ने गुवाहाटी में एक बड़ा मीटिंग किया जिसमें आगे क्या करना है उसका डिस्कस किया गया, क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने साफ जाहिर कर दिया कि आज के बाद कोई भी स्टूडेंट्स पब्लिक एक्टिविटी में, पब्लिक प्रोटेस्ट में ब्रिटिश के खिलाफ शामिल नहीं हो सकते। तो इसलिए आसाम छात्रा सम्मेलन ने उन्होंने एक मीटिंग ऑर्गेनाइज किया कि आगे क्या करना चाहिए उसको डिस्कस करने के। They decided to picket government institution. तो उस मीटिंग में आसाम छात्रा सम्मेलन ने निर्णय लिया कि ब्रिटिश के जितने भी इंस्टीट्यूशन है उसको घेराबंदी करेंगे, उसके ऊपर तोड़फोड़ करेंगे। Around 3117 out of 15,186 students left their institution between July and August 1930। तो जुलाई 1930 से लेके अगस्त 1930 तक आसाम के 15,186 स्टूडेंट में से 3,117 स्टूडेंट ने अपना जो स्कूल कॉलेज था उसको त्याग कर दिया ताकि वे लोग Civil Disobedience Movement में हिस्सा ले सके। Picketing was soon extended to opium and liquor shop. सबसे पहले तो ब्रिटिश इंस्टीट्यूशन जितने भी थे, ब्रिटिश ऑफिस जितने भी थे, उनका घेराव किया गया, उनको तोड़फोड़ किया गया। साथ ही इसके तुरंत बाद क्या हुआ, जहाँ जहाँ पर भी ओपियम, टोबैकोज वगैरह मिलते थे या फिर लिक्विड शॉप्स वगैरह थे, उनको भी पिकेट करना स्टार्ट कर दिया, यानी कि उसको घेराव करके उस पर तोड़फोड़ करना स्टार्ट कर दिया। Peasants too got engaged in the movement by demanding reduction of land revenue by 50%। तो जैसे ही Civil Disobedience Movement स्टार्ट हुआ तो आसाम के जितने भी पीजेंट्स वगैरह थे, यानी कि फार्मर वगैरह थे, उन्होंने भी Civil Disobedience Movement में हिस्सा लिया और उन लोगों ने भी लैंड के ऊपर जो टैक्स था उसको 50% डिस्काउंट देने के लिए, 50% रिहाई देने के लिए उन लोगों ने मांग किया। Forest laws were also violated in certain areas. और उस समय जो फॉरेस्ट का कानून था उसको भी बहुत सारे जगह पे तोड़ा गया। Students unrest took place in Surma Valley as well. और स्टूडेंट का जो हड़ताल वगैरह था, जो प्रोटेस्ट वगैरह, वो भी सुरमा वैली में, बरक वैली साइड में देखने को मिला। तो इसी के साथ Civil Disobedience Movement जो था, एक छोटा सा टॉपिक को समाप्त हुआ। मैं आशा करता हूँ आपने समझा होगा और आगे वीडियो अपलोड होता रहेगा, उसको देखने के लिए कीप वॉचिंग jit ki pathshala. Thank you.